Hello Dear Students, कैसे हैं आप लोग? अच्छे होंगे। मैं हूं manita arpan, maths by Manita Arpan YouTube channel पे आपका स्वागत है। आज कल जो है एक्सरसाइज 3.1, एक्सरसाइज 3.1 का क्वेश्चन नंबर 6 तक बता दिया गया था कल का वीडियो में, और आज एक नए वीडियो में लेकर आए हैं क्वेश्चन नंबर 7 को, जो कि सिर्फ 3.1 का से क्वेश्चन नंबर 7 बचा हुआ था, उसको बताया जाएगा। तो देखेंगे यहाँ पे 75 सेंटीमीटर लंबाई वाले एक दोलयमान दोलक का एक सिरे से दूसरे सिरे तक दोलन करने से जो कोण बनता है उसका माप रेडियन में ज्ञात करना है। ठीक है, रेडियन माप में निकालना है, जबकि उसके नोक द्वारा बनाए गए चाप की लंबाई दिया हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले देखेंगे कि 75 सेंटीमीटर दिया किया है। आप लोग वो पेंडुला वाला घड़ी देखे होंगे, उसमें क्या होता है कि घड़ी में इस तरीका से एक पेंडुला लगा लगी हुई होती है, जो एक जितना दूरी इधर तय करता है उतना दूरी ही इधर तय करता है। तो ये निर्भर जो करता है वो त्रिज्या पे निर्भर करता है, यानी इसकी पेंडुला की जो लंबाई है 75 सेंटीमीटर, ये क्या है? त्रिज्या है। क्या है? त्रिज्या है। और इससे जितने कोण बन रही है इसका मान मांगता है। दोलन करने से एक सिरे से दूसरे सिरा तक दोलन करने से जो कोण बनती है वह कोण का मान मांग रहा है उस किसमें? रेडियन में, जबकि उसके नोक द्वारा बनाए गए चाप की लंबाई निम्नलिखित है, ये दिया हुआ है। तो यहाँ पे दिया हुआ है किसका? त्रिज्या। त्रिज्या बराबर, त्रिज्या को आर स्मॉल आर लिखते हैं, आर बराबर 75 सेंटीमीटर। तो क्वेश्चन नंबर 1 में चाप की लंबाई, चाप की लंबाई बराबर 10 सेंटीमीटर दिया हुआ है। तो चाप की लंबाई बराबर क्या होता है? यल। तो अब देखिए यल और आर अगर मालूम है तो क्या हम थीटा नहीं मान, मान सकते, निकाल सकते हैं? निकाल सकते हैं। तो यल फॉर्मूला क्या पढ़े हैं, चूंकि यल बराबर आर थीटा होता है, इसीलिए थीटा बराबर क्या हो जाएगा? यल बटे आर. यल का वैल्यू है 10 और ये कितना है? 75। आपको फॉर्मूला से पता होगा कि ये जब भी निकल कर आता है तो रेडियन में ही निकल कर आता है। ठीक है, अगर आपको इससे डिग्री माप में पूछता तो कन्वर्ट करना पड़ता, लेकिन पूछ रहा है किसमें? रेडियन माप में ही, तो इसीलिए दस बटे पचहत्तर रहने देंगे, दो पचे दस, पंद्रह पचे पचहत्तर, यानी कि आंसर आ जाएगा दो बटे पंद्रह। ठीक है, इसी तरह से क्वेश्चन नंबर दो को भी बनाएंगे, उसमें सिर्फ और सिर्फ क्या दिया हुआ है, दो नंबर में चाप की लंबाई, चाप की लंबाई बराबर पंद्रह सेंटीमीटर, ठीक है, इसको यल मान लीजिए, तो इसीलिए तो फिर चूंकि यल बराबर क्या होता है आर थीटा, थीटा बराबर निकल के आ जाएगा यल बाई आर, ये रेडियन में ही होता है। तो यल का वैल्यू कितना है दस, सॉरी इसका बना रहे हैं पंद्रह, और आर का वैल्यू तो तीनों के लिए सेम दिया हुआ है पचहत्तर, तीन पचे पंद्रह और प, तीन पचे पंद्रह और पंद्रह पचे पचहत्तर, यानी कि तीन बटे पंद्रह। अभी और कटेगा, पंद्रह पंद्रह पचे पचहत्तर डायरेक्ट कट जाता है, एक बटे पाँच आंसर। अब देखिए इसी तरह से question number third, question number third भी देखेंगे तो कहता है चाप की लंबाई, चाप की लंबाई यल बराबर 21 सेंटीमीटर, ठीक है। अब यहाँ पे त्रिज्या तो दिया हुआ है ही, आर बराबर कितना सबका दिया है 75 सेंटीमीटर, तो यल बराबर चूंकि यल बराबर क्या होता है आर थीटा, थीटा बराबर निकाल लेंगे यल बटे आर, यल का वैल्यू 21 और आर का वैल्यू 75, और ये कटेगा सत्तिया इक्कीस और पच्चीस तिया पचहत्तर, अब नहीं कटेगा, यानी सात बजे पच्चीस रेडियन इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। रेडियन में ही आता है क्योंकि आपको बताए हैं कि किसी भी वृत्त के चाप की लंबाई एल, उसका अंतरित कोण थीटा रेडियन है और त्रिज्या आर है, तो फॉर्मूला होता है एल बराबर आर थीटा, ये रिलेशन होता है इस तीनों में, ठीक है। एल बराबर कितना आर थीटा। तो यहाँ पे अब आपका 3.1 कंप्लीट हो गया है। अब 3.2 पढ़ने के के पहले आपको कुछ फॉर्मूला बताया जाएगा, जैसे कि आपने टेंथ में पढ़े हैं ट्रिग्नोमेट्री टेबल, उसको बताया जाएगा। फिर इसमें एक नया चीज़ आपको देखने के लिए मिलेगा क्वाड्रेंट, जिसको हिंदी में बोलते हैं चतुर्थांश। तो हम अगले वीडियो में उसको लेकर आएंगे और पूरे डीपली से उसको ध्यान से पढ़ेंगे। उसमें सारा ट्रिगोनोमेट्री का बेस रहेगा और आप लोग उस बेस को ज़रूर पढ़ेंगे, क्योंकि त्रिकोणमिति आप जब तक मैथ पढ़ेंगे कभी भी आपको पीछे नहीं छोड़ेगा और उसका फॉर्मूला तो और भी कहीं नहीं छोड़ेगा। बिना फॉर्मूला का त्रिकोणमिति का एक भी क्वेश्चन सॉल्व करना मुश्किल है, क्योंकि देखिए आपने 3.1 में भी जो क्वेश्चन बनाए कहीं भी बिना फॉर्मूला का एक भी क्वेश्चन नहीं बनाया जा सकता है। तो त्रिकोणमिति का फॉर्मूला को याद करना बहुत ज़रूरी है, उसे आप समझकर याद करें, रटकर याद करें, जिनको जिनमें सुविधाएं हैं उसमें आप याद लेकिन करें, ठीक है। हालांकि हम कोई भी फॉर्मूला को कोशिश करेंगे समझा कर बताने का, जिससे कि माइंड में ज़्यादा देर रहेगा। तो चलते हैं, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ शेयर करेंगे, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करेंगे और मेरे लिए एक लाइक बटन ज़रूर दबाएंगे। Thank you so much.